तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया ही होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन लोग बात करने वाले हैं Realme के X7 versus Mi 10i के बारे में। कौन सा फ़ोन आपके लिए लेना सबसे ज़्यादा सही रहेगा। दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स को मैंने पर्सनली काफ़ी टाइम तक यूज़ कर रखा है, तो मैं अपना बिल्कुल प्रैक्टिकल जो एक्सपीरियंस है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। इसमें अपन लोग उसका Camera, स्पीड वगैरह सबको कंपेयर करने वाले हैंगे, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है आज की वीडियो। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मेरा नाम है उमेश और आप देख रहे हैं tech um. और दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने के पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह से मोबाइल फ़ोन से जुड़ी हुई Gaming टेस्ट की वीडियो, चार्जिंग टेस्ट की वीडियो बनाता रहता हूँ और इन दोनों फ़ोन्स की भी मैंने Gaming टेस्ट, pubg test वगैरह सबकी वीडियो बना रखी है। अगर आप लोगों को वो वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक देखने के लिए मिल जाएगी। और अगर इसी तरह की वीडियोज़ भी आपको मिस नहीं करना है तो यार अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कर देना। तो चलिए अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अपन लोग बात करें अब इन दोनों ही फ़ोन्स के लुक्स और इनकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो यार देखो लुक्स के मामले में तो मुझे Realme X7 बहुत ही ज़्यादा कतई जहर लग रहा है। Mi 10i मुझे बिल्कुल भी ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। हालांकि इसमें सबका अपना अपना ओपिनियन हो सकता है, किसी को Mi 10i अच्छा भी लग सकता है, पर मुझे पर्सनली Mi 10i का लुक उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा है। इन हैंड फील भी मुझे Realme X7 की काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। वेट के मामले में बिल्कुल काफ़ी मतलब कि कम वेट है Realme X7 का, और हाथ में पकड़ने में भी मुझे थोड़ा ज़्यादा हैंडी फ़ोन लगा Realme X7। Mi 10i थोड़ा भारी फ़ोन है और वो आप कह सकते हैं थोड़ा मोटा भी है। Realme X7 काफ़ी पतला लगता है। तो Realme X7 मुझे हाथ में पकड़ने में और देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। इस पर मतलब सबका अपना अपना ओपिनियन हो सकता है। और बात करें बिल्ड क्वालिटी के तो सुनो Mi 10i के अंदर इन्होंने यूज़ किया है ग्लास, तो मैं मतलब फ़ोन देखने में तो ठीक लग रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ बेकार लग रहा है, पर उसकी वजह से मतलब ग्लास अगर आप लोगों ऐसा फ़ोन गिर गया ना, ग्लास बैक होने की वजह से वो फूट सकता है। पर Realme के अंदर अपन को पूरा प्लास्टिक बैग देखने के लिए मिलता है, तो उसमें थोड़ा बहुत आप मतलब समझ सकते हैं ग्लास बैक जैसी शाइनिंग तो देखने के लिए नहीं मिलेगी, पर अगर वो फ़ोन गिरता है तो वो आप थोड़ा ज़्यादा चांस है उसके बचने के, ये एक पॉइंट हो सकता है। बाकी दोनों के अंदर पॉलीकार्बोनेट यूज़ किया गया है, तो मुझे दोनों की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी है, मतलब प्लास्टिक वगैरह काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है। फ्रंट में Mi 10i के अंदर गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन दी गई है और Realme X7 के अंदर शायद गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन दी गई है। तो आप बोल सकते हैं थोड़ा Mi 10i ज़्यादा सिक्योर है, बस वही है उसके अंदर ग्लास बैक देखने के लिए मिलता है तो शायद फूट जाए, पर मुझे बिल्ड क्वालिटी दोनों ही फ़ोन्स की काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। और दोस्तों आप सबसे पहले बात करें आप लोगों के सबसे मतलब फेवरेट चीज़ के बारे में, वो है इन दोनों ही फ़ोन्स का Camera. तो एक के अंदर अपन को 108 मेगापिक्सल का मेन Camera देखने के लिए मिलता है Mi 10i के अंदर, और Realme X7 के अंदर अपन को 64 मेगापिक्सल का मेन Camera देखने को मिलता है। अब मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल बात बताऊं, मुझे इन दोनों ही फ़ोन्स के मतलब जो 108 मेगापिक्सल का उन्होंने नाम के लिए दे दिया है, मुझे कुछ भी ऐसा खास ज़्यादा फर्क देखने के लिए नहीं मिलता है। अगर आप लोग ऐसे कंपेयर करते हैं 64 मेगापिक्सल के साथ में, डिटेलिंग में काफ़ी ज़्यादा थोड़ा बहुत ऐसे अगर आप लोग वही 108 मेगापिक्सल वाला मोड ऑन करके खींच रहे हैं फोटो तो आपको थोड़ा बहुत डिटेल्स में फ़र्क देखने के लिए मिल जाएगा। मगर मुझे ऐसे कोई ऐसा फ़र्क देखने के लिए नहीं मिला। अगर आप लोग ऐसे नॉर्मली फोटोज़ को क्लिक करते हैं एक सौ आठ मेगा पिक्सल का, और वो उतनी अच्छी तरीके से आप कह सकते हैं ऑप्टिमाइज भी नहीं किया गया तो मुझे Mi 10i का जो मतलब सिर्फ एक सौ मेगा एक सौ आठ मेगा पिक्सल के नाम पे फ़ोन लेना उतना ज़्यादा सही नहीं लगता है। मैंने उसके Camera टेस्ट वाली वीडियो में भी ये बोला था। Realme X7 के अंदर आप लोग हाँ बस ये बोल सकते हैं कि वैसे तो इस फ़ोन का भी Camera काफ़ी ज़्यादा बेटर है, पर अगर आप लोग ऐसे कंपेयर करेंगे तो थोड़ी बहुत आपको एक सौ आठ मेगा पिक्सल होने की वजह से ज़्यादा डिटेलिंग देखने के लिए मिलती है, पर मुझे Realme X7 का Camera भी काफ़ी ज़्यादा बेटर लगा। दोनों ही फ़ोन के अंदर अपन को एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड Camera देखने के लिए मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की फोटोज़ को क्लिक कर लेता है। अब इन फोन्स के अंदर मतलब फ़र्क पता है कहाँ देखने के लिए मिलता है, वो मिलता है सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन का। मतलब कि दोस्तों दोनों ही फोन्स के अंदर फोटोज़ तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने के लिए मिलते हैं, फ़र्क कहाँ पड़ जाता है, वो पड़ जाता है दोनों के कलर के अंदर। कभी कभी अपन को जो रियलमी के कलर, अगर आपने इसके पहले रियलमी का कोई भी फ़ोन यूज़ किया होगा, उसके जो फोटोज़ आते हैं वो बूस्टेड सा कलर कर देता है थोड़ा सा, जो कि मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता। और वो फेस पे भी कभी कभी मैंने इसके सारे ब्यूटिफिकेशन मोड ऑन कर दिए थे, उसके बाद भी इसने थोड़ा बहुत मेरे फेस को ब्यूटीफाई कर दिया था। अगर आप लोगों को उस तरह की फोटोज़ पसंद है तो आप लोगों को Realme X7 का Camera काफ़ी ज़्यादा पसंद आ सकता है। बाकी डायनेमिक रेंज वगैरह दोनों ही फ़ोन काफ़ी अच्छे से एडजस्ट कर लेते हैं। Mi 10i के अंदर जो Camera के अंदर अपन कलर देखने के लिए मिलते हैं, ये तो नहीं कहूँगा कि वो मतलब क्लोज टू नेचुरल तो उसके भी नहीं आते हैं, पर उसका जो आप बोल सकते हैं कलर को ठीक ठाक तरीके से एडजस्ट कर लेता है। बाकी दो मेगा पिक्सल के दो दोनों के अंदर अपन को मैक्रो Camera देखने के लिए मिलते हैं, जिसकी आज के टाइम पे कोई भी जरूरत नहीं है। ऐसे कंपनी अगर चाहे तो बंद भी कर सकती है इन कैमरेज को। और दोनों ही फोन्स के अंदर अपन को शायद 16 मेगापिक्सल का फ्रंट Camera देखने के लिए मिलता है। दोनों के अंदर अपन को काफ़ी अच्छी फोटो की क्वालिटी देखने के लिए मिल जाती है कि बस वही थोड़ा बहुत मतलब रियलमी बूस्ट कलर कर देता है और थोड़ा बहुत मेकअप लगा देता है, जिससे मुझे प्रॉब्लम है। दोनों ही फ़ोन का Camera काफ़ी बढ़िया है। अगर आप लोग इनमें से कोई सा ही फ़ोन लेते हैं तो आप कैमरे को लेकर निराश तो नहीं होंगे। और दोस्तों अब बात करें इन दोनों ही फ़ोन के Display के बारे में। दोस्तों हमको Realme X7 के अंदर 6.5 इंच की सुपर एमोलेड Display देखने के लिए मिलती है, जो कि आती है कि सिक्सटीन हर्ट्ज के साथ में। मतलब कि दोस्तों इसके अंदर अपन को कमाल की ही Display देखने के लिए मिलती है। मतलब कि इसको अगर आप लोग ऐसे धूप वगैरह में भी चला रहेंगे तो आपको बिल्कुल महसूस नहीं होगा कि इसके अंदर अपन को मतलब कि ऐसे ब्राइटनेस कम है। इतनी ब्राइट Display देखने के लिए मिलती है कि धूप में भी आपको इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं मिलने वाली है। तो मेरे हिसाब से Display काफ़ी ज़्यादा तगड़ी देखने के लिए मिलती है कि अपन को Realme X7 के अंदर। बस अगर ये इसको 19 हर्ट्स और कर देते थे तो भाई इस Display का कोई भी तोड़ नहीं होने वाला था। वहीं पे Mi 10i के अंदर अपन को 6.5 इंचेस की फुल एच डी प्लस की Display देखने के लिए मिलती है, जो कि आती है कि I P S panel के साथ में, और 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट अपन को इसके अंदर देखने के लिए मिलता है। मतलब कि Display तो दोस्तों ये वाली भी काफ़ी अच्छी है कि ब्राइट भी है, लेकिन मुझे Realme X7 की Display बहुत ही ज़्यादा तगड़ी लगी है इस मामले में। मतलब कि दोस्तों अगर मुझे चूज़ करना होता है इन दोनों ही फ़ोन्स की Display में से किसी एक Display को, तो मैं Realme X7 की Display को चूज़ करता। और दोस्तों अब बात करें अपन लोग इन दोनों ही फ़ोन्स की परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों Realme X7 के अंदर अपन को MediaTek का Dimensity 800U processor देखने के लिए मिलता है, जो कि एक 5G processor है, और इस प्राइस रेंज के हिसाब से अपन को इसमें काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाती है। मतलब कि दोस्तों काफ़ी स्मूथ चलता है ये वाला फ़ोन, और मुझे काफ़ी पसंद आया Realme X7 का जो प्रोसेसर है। मतलब कि कहीं पे भी कोई लैग वगैरह देखने के लिए नहीं मिलता है। रैम मैनेजमेंट वगैरह है वो भी काफ़ी अच्छे से एडजस्ट कर लेता है ये वाला फ़ोन। और दोस्तों वहीं पे Mi Mi 10i के अंदर अपन को स्नैपड्रैगन का सेवन जी प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है, वो भी फाइव जी प्रोसेसर है और वो भी इस प्राइस रेंज के हिसाब से काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर। पर दोस्तों मुझे Realme X7 का जो प्रोसेसर है वो थोड़ा मतलब कि बेटर लगा ऑन पेपर। तो आपको अगर मतलब ऐसे आप स्पेसिफिकेशन वाइज अगर इसको कंपेयर करेंगे तो जो Mi 10i का प्रोसेसर है वो बेटर होना चाहिए था। पर मैंने डे टू डे यूजेस में देखा जो Realme X7 है वो थोड़ा ज़्यादा फास्ट लगता है चलाने में। हालांकि इसके अंदर अपन को सिर्फ सिक्सटीन हर्ट्ज की Display देखने के लिए मिलती है कि उसकी वजह से थोड़ा बहुत आपको लग सकता है स्लो है, पर मुझे ओवरऑल इस फोन इस फोन की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। मतलब कि मेमोरी में आपके काफ़ी सारे गेम्स को रख लेता है। वहीं मी 10i काफ़ी सारे मतलब कि जो आप कह सकते हैं गेम वगैरह अगर आप लोग खेल रहे हैं और ऐप्स वगैरह आपने ज़्यादा खोल लिए एकदम से, तो Mi 10i उनको मेमोरी से निकाल लेता है। और मतलब कि मुझे लगा कि हाँ थोड़ा मतलब Dimensity eight hundred U processor seven fifty G से थोड़ा और मतलब कि आप लोग बोल सकते हैं Realme X7 थोड़ा Mi 10i से ज़्यादा फास्ट है। बस इसका जो प्रोसेसर है वो उतने अच्छे से ऑप्टिमाइज़ नहीं किया गया अभी तक अभी तक बहुत सारे गेम्स के लिए। तो अगर अब ये वाला प्रोसेसर थोड़ा और अच्छे से ऑप्टिमाइज़ हो जाए तो इसके अंदर अपन को और अच्छी परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल सकती है। और दोस्तों अब बात करें इन दोनों ही फ़ोन्स की बैटरी लाइफ और चार्जिंग के बारे में। दोस्तों हमको Realme X7 के अंदर तैंतालीस सौ एम एच की एक बैटरी देखने के लिए मिलती है कि जो कि पचास वाट्स की फास्ट चार्जिंग के साथ में आता है। मतलब दोस्तों एक घंटे की कम मतलब एक घंटे से भी कम टाइम के अंदर ही आपके फ़ोन को बिना किसी दिक्कत के फुल चार्ज कर देता है जीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट तक। और इसकी बैटरी भी आपको छः से सात घंटे का बैटरी बैकअप दे देती है कि काफ़ी आसानी से। अगर मतलब कि अगर आप लोग लगातार गेमिंग भी कर रहे हैं ना तो भी आपको छः घंटे का इसके अंदर बैटरी बैकअप देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि इसके अंदर अपन को एमोलेड Display देखने के लिए मिलती है तो उसकी वजह से काफ़ी अच्छा इसके अंदर अपन को बैटरी बैकअप देखने के लिए मिल जाता है, मतलब कि प्रोसेसर और Display की वजह से। और दोस्तों वहीं पर हमको Mi 10i के अंदर अड़तालीस सौ एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलती है जो कि थर्टी थ्री वॉट्स की फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। दोस्तों ये वाला फ़ोन भी आपको बिना किसी दिक्कत के एक घंटे के अंदर फुल चार्ज हो जाता है और इसकी बैटरी आप बोल सकते हैं लगभग पाँच से छः घंटे चल जाती है, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर अपन को वन ट्वेंटी हर्ट्स का Display देखने के लिए मिलता है, तो उसकी वजह से थोड़ा ज़्यादा बैटरी को कंज्यूम करता है ये वाला फ़ोन। और उसके अंदर अपन को मतलब अगर आप जैसे लगातार गेमिंग कर रहे हैं तो पाँच से साढ़े पाँच घंटे का इसके अंदर आप लोग बोल सकते हैं स्क्रीन ऑन टाइम देखने के लिए मिल जाएगा। और दोस्तों इन दोनों ही फ़ोन्स के मैंने battery charging test and battery drain test कर रखा है, तो अगर आप लोगों को मुझ पर भरोसा नहीं हो रहा तो आप लोगों पर आई बटन में दोनों की लिंक देखने के लिए मिल जाएंगी वीडियोस की, तो आप लोग वो वाली वीडियो देख सकते हैं जिससे आप मेरी बातों पर मतलब ऐसे भरोसा कर लें। और दोस्तों मैंने इन दोनों फ़ोन्स को सिम डाल के भी यूज़ कर रखा है, तो नेटवर्क की भी मुझे ऐसे कोई खास दिक्कत देखने के लिए नहीं मिली, काफ़ी अच्छे इन दोनों के अंदर अपन को नेटवर्क वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। और दोस्तों मैंने Mi 10i के अंदर बस ये गौर किया कि इसके अंदर अपन को थोड़ी ज़्यादा इंटरनेट की स्पीड देखने के लिए मिलती है। अगर आप लोग ऐसे नेट वगैरह चला रहे हैं दोनों को अगर आप लोग साइड बाई साइड कंपेयर करेंगे तो आपको Realme X7 के मुकाबले में Mi 10i में ज़्यादा नेट की स्पीड देखने के लिए मिलती है। और दोस्तों मुझे इस वाले फ़ोन के अंदर एक एडवांटेज और देखने के लिए मिली कि इस वाले फ़ोन के अंदर अपन को ड्यूल स्पीकर देखने के लिए मिलते हैं, जिसकी वजह से आप लोग जो बोलते हैं मीडिया कंजप्शन या गेमिंग का जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। मतलब कि दोस्तों Realme X7 के मुकाबले में Mi 10i का जो स्पीकर की क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी सुनने में।
और दोस्तों अब बात करें मेरी ओपिनियन के बारे में कि मेरा क्या ओपिनियन है इन फ़ोन्स के बारे में और मैं आपकी जगह होता तो मैं इन दोनों ही फ़ोन्स में से कौन से फ़ोन को चूज़ करता। दोस्तों मैं आपको और ज़्यादा ऐसा कंफ्यूज ना करते हुए तो दोस्तों मैं आपको सीधा बताऊं दोस्तों मैं Realme X7 को चूज़ करता, क्योंकि दोस्तों realme X7 मुझे ज़्यादा best value for money phone लगता है। इसके अंदर अपन को काफ़ी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाती है कि Display की क्वालिटी एक नंबर है और इसकी आप लोग बोल सकते हैं Camera के अंदर भी अपन को ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल जाती है। और दोस्तों मैं आपको बस यही सजेशन देना चाहूँगा कि दोस्तों अगर आप लोगों के शहर में कोई भी ऐसी थोड़ी बड़ी दुकान है जो कि इन दोनों फ़ोन्स को रखती हो तो आप लोग एक बार उसके अंदर जाओ और इन दोनों फ़ोन्स को ऐसे आप अगर आप लोग हाथ में लेकर देखोगे ना आपको खुद पता चल जाएगा। मतलब कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को तो आप लोग एक बार हटा ही दो, मतलब जब भी आप इन फ़ोन्स को ऐसे हाथ में लेते हैं मुझे हर बार realme X7 थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि उसका वेट कम है और वो थोड़ा ज़्यादा ऐसे पतला लगता है और इन हैंड फील मुझे realme X7 की थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है कि दोनों के हार्डवेयर काफ़ी अच्छे हैं। अगर आप लोग दोनों ही फ़ोन्स में से किसी भी फ़ोन को लेते हैं तो हार्डवेयर और मतलब कि आप बोल सकते हैं सॉफ्टवेयर के लेवल पर आपको कोई खास ऐसे ज़्यादा दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलेगी, पर जो इन हैंड फील है वो मुझे realme X7 की बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है। और दोस्तों मैं आप लोगों से और बस इतना ही बोलना चाहूँगा कि दोस्तों अगर आप लोग थोड़ा सा वेट और कर सकते हैं, यानी कि मार्च के महीने तक अगर आप लोग और रुक सकते हैं तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्योंकि रेडमी की नोट 10 सीरीज़ भी आने वाली है कि वो रियलमी की 8 सीरीज़ भी आने वाली है कि तो ये वाली सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होने वाली है कि बीस हज़ार के अंदर ही ये सारे ही फ़ोन होने वाले हैं। तो अगर आप लोग थोड़ा सा वेट और कर सकते हैं तो वेट ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको हो सकता है कि इनके अंदर भी थोड़ा प्राइस कट देखने के लिए मिल जाए तो आपको और सस्ते में ये वाले फ़ोन देखने के लिए मिल जा मिल सकते हैं। तो दोस्तों कैसे लगी आपको आज की ये वीडियो मुझे आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों हमारी वीडियो की क्वालिटी को और इम्प्रूव करने के लिए आपके पास जो भी सजेशन हो या इस वीडियो के अंदर आप लोगों को जो भी कमी देखने के लिए मिली हो वो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बता देना। तो दोस्तों मैं आपको मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड नाइट।